घर बनाने में या फिर कंस्ट्रक्शन में आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा पैसे लगते हैं, ये बात आप भी जानते हैं। इसमें एक सबसे बड़ा जो अहम हिस्सा होता है वो होता है सरिये का, Tmt Bars का। लेकिन एक बड़ी समस्या ये भी है कि समय के साथ इनमें जंग भी लगने लग जाता है। जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन की जो टेक्नोलॉजी है, आप देखें तो नए नए तरह के विकल्प आपको मार्केट में मिल रहे हैं। ज़्यादातर काम जो इंसान करते थे वो अब मशीनें करने लग गई हैं। तो ऐसे में आप देखें तो सरिया के जो विकल्प हैं, जो सरिया आप यूज़ करते थे, उनका भी एक और नया विकल्प मार्केट में आ चुका है और वो है GFrp bars. ये एक नया विकल्प सामने आ चुका है। सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर ये GFRP bar का मतलब है ग्लास फाइबर रीइंफोर्स्ड पॉलीमर। सरिये की तरह ही ये दिखते हैं, लेकिन इनका रंग थोड़ा सा अलग होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इन्हें बनाने में किस सामग्री का इस्तेमाल होता है, क्या ये सरिये से ज़्यादा मजबूत है और क्या हम इन्हें अपने घर के कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम देखेंगे। इस वीडियो में हम इस बार के फ़ायदे और जो नुकसान है दोनों हम समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहला पॉइंट है material. GFRP bar को बनाने के लिए मुख्यतः दो सामग्री का इस्तेमाल होता है। एक तो है फाइबर ग्लास और एक है resin. High strength fibre glass को रेजिन के साथ मिलाकर GFRP bars बनाए जाते हैं। अब इन बार्स की कुछ जो एडवांटेज है वो हम देख लेते हैं कि इसके क्या फ़ायदे होने वाले हैं। सबसे पहले ये लाइट वेट होते हैं। GFRP bars का वज़न TMT bar से काफ़ी कम होता है। इनका ट्रांसपोर्टेशन और साइट पर जो हैंडलिंग है वो खर्चा आपका कम हो जाता है, जिससे आपके काफ़ी पैसे बचते हैं। कोरोजन रेजिस्टेंस मतलब कि सरिये में सबसे बड़ी समस्या होती है जंग लगने की, जिससे स्ट्रक्चर की जो लाइफ है वो काफ़ी कम हो जाती है। GFRP bars में आप देखें तो जंग नहीं लगता है और ये लगभग आप 100 साल तक इनकी जो लाइफ है वो आप मान सकते हैं। इसके अलावा ये जो बार्स होते हैं ये आपके इको फ्रेंडली होते हैं और ये आपके जो इलेक्ट्रिसिटी है उसके भी नॉन कंडक्टिव होती हैं, जिससे ये ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। हर चीज़ के कोई फ़ायदे होते हैं तो उसके कई नुकसान भी होते हैं। Tmt Bars को बाहर का जो होते हैं उन्हें आप नॉर्मल जो बेंड करते हैं उन्हें वापस सही कर सकते हैं, पर इन्हें वापस आप सही नहीं कर सकते क्योंकि आप इन्हें बेंड करते हैं और उसके बाद में आप पर देखें तो ऐसी जगह यूज़ नहीं कर सकते जहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा बेंड करने की ज़रूरत होती है। मतलब कि आप जैसे घरों में आप देखें तो जब भी आप सरिया लगाते हैं तो उन्हें बेंड करके अलग-अलग तरीके से लगाया जाता है और जो आपके Tmt Bars होते हैं उन्हें आप जब चाहें वापस सही भी कर सकते हैं, पर GFRP bars को आप ऐसा नहीं कर सकते। इस कारण से आप देखें तो इनकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है। अगर इन्हें बेंड करते हैं तो इसके अंदर क्रैक आ सकते हैं। इसके अलावा इन बार की सबसे मेन जो अभी के टाइम में जो इनकी सबसे मेन डिसएडवांटेज है वो है इनकी अवेलेबिलिटी, मतलब कि ये बार्स आपको आसानी से मार्केट में नहीं मिलेंगे, क्योंकि आप देखें तो नॉर्मली Tmt Bars आपको आसानी से मार्केट में उपलब्ध हो जाते हैं, पर इन बार्स की अभी इतनी ज़्यादा सेलिंग नहीं होती है, जिस कारण लोकल मार्केट में ये आपको नहीं मिलने वाले हैं। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन में भी इनका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल जो आप घरों के अगर आप देखें तो उसमें नहीं किया जाता, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पर आपको बेंड करने की ज़रूरत होती है बार्स को, और इन बार्स को बेंड नहीं किया जाता, जिससे कि कंस्ट्रक्शन साइट पर इनका इस्तेमाल काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर इन बार्स का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो इनका ज़्यादातर जो प्रयोग है वो रोड कंस्ट्रक्शन, रेटनिंग वॉल्स, इसके अलावा क्रैश बैरियर, रोड साइड और वेयर हाउस की flooring, swimming pool, drainage pipe में इनका उपयोग किया जाता है। पर अभी के टाइम में आप देखें तो घरों के लिए ये इतना अच्छा विकल्प नहीं है, पर धीरे-धीरे और जो टेक्नोलॉजी है वो आगे बढ़ रही है, उस हिसाब से आप देखें तो और भी ऐसी टेक्नोलॉजीज आ जाएंगी जो कि Tmt Bars को रिप्लेस कर देंगी। पर अभी के टाइम में Tmt Bars ही आपके लिए सही विकल्प रहने वाले हैं, तो आप भी अपने हिसाब से अपने लिए बार चूज कर सकते हैं। तो आशा करूंगा ये छोटा सा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, इसमें दी गई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। हमारे चैनल पर आपको ऐसी जानकारी मिलती रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये जानकारी कैसी लगी।